Good morning friends, AD civil services classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि तिरसठवीं bpsc mains का optional paper कंप्लीट हुआ और आज हम Geography optional क्वेश्चन पेपर को देखने जा रहे हैं। दोस्तों, Geography optional में टोटल बारह क्वेश्चन होते हैं, जो दो सेक्शन, सेक्शन वन जिसमें छः क्वेश्चन होते हैं और सेक्शन टू जिसमें छः क्वेश्चन होते हैं, और दोनों सेक्शन में से हमें तीन तीन क्वेश्चन को चूज करके लिखना होता है। मतलब टोटल हमें छः क्वेश्चन को उत्तर देना होते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों कि संबंधित आयामों के साथ कार्स्ट भूआकृति के निर्माण के लिए अपेक्षित स्थितियों की विवेचना कीजिए। सेकंड नंबर का क्वेश्चन नंबर ए, उष्णकटिबंध और समशीतोष्ण चक्रवात का उनके उद्भव, विकास, लक्षण और प्रभाव के विशेष संदर्भ में उदाहरण सहित तुलनात्मक विश्लेषण कीजिए। सेकंड का बी, लवणता के नियामक परिबल कौन-कौन से हैं, महासागर में इसके समानांतर और ऊर्ध्वाधर वितरण की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट दोस्तों थर्ड नंबर, थर्ड का ए नंबर, मूंग चट्टानों की वृद्धि के लिए अपेक्षित अनुकूल स्थितियों की चर्चा कीजिए और मूंगों के विरंगीकरण के कारणों पर प्रकाश डालिए। इस कोरल रीफ के उत्पत्ति के क्या कंडीशन है और उसका ब्लीचिंग के क्या कारण है, उसके बारे में लिखना है इसमें हमें। क्वेश्चन नंबर थर्ड का भी, समशीतोष्ण घास मैदान जीवों की पारिस्थितिक पहलुओं पर चर्चा व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट दोस्तों फोर नंबर, भूगोल के वैज्ञानिक विकास पर मात्रात्मक क्रांति के प्रभाव की चर्चा कीजिए। नेक्स्ट दोस्तों फाइव का ए नंबर, अंतर्राष्ट्रीय स्थान स्थानांतर के वर्तमान परिबलों के योग्य उदाहरण देकर विश्लेषण कीजिए। फाइव का बी, तीसरी दुनिया के नगरीकरण से जुड़ी समस्याओं को सुधारण विश्लेषण कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ए नंबर, सीमांत सीमा और बफर क्षेत्र के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय विवादों के स्वरूप की चर्चा कीजिए। इसके बाद सिक्स का बी, आर्थिक विकास के वैश्विक सूचकांकों की व्याख्या कीजिए और विकास के वैश्विक प्रारूप का विश्लेषण कीजिए। तो ये दोस्तों सेक्शन ए के सिक्स, सिक्स क्वेश्चन थे, सारे क्वेश्चन को देखे हमने। अब आते हैं हम लोग सेक्शन टू में। सेक्शन टू का, सेक्शन टू में सेवन का ए नंबर, भारत के भूवैज्ञानिक इतिहास का युग तंत्र और संबंधित भूस्वरूप, चट्टान और खनिजों के संदर्भ में उदाहरण सहित संक्षेप में उल्लेख कीजिए। सेवन का बी नंबर, भारत के अंतर्राज्य और सीमा पार के स्थानांतरण स्थानांतरों से जुड़ी समस्याओं की चर्चा कीजिए और उन समस्याओं से उभरने की नीति और उपायों को सुझाइए। नेक्स्ट दोस्तों एट का ए नंबर, कृषि आवश्यकताओं और ग्रामीण अधिवासियों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हाल में किए गए जल संसाधनों के संरक्षण के उपाय कौन-कौन से हैं। इसके बाद एट का बी नंबर, क्षेत्रांतरीय और अंतर क्षेत्रीय व्यापार प्रोत्साहन और विकास में बाजार नगरों की भूमिका पर चर्चा कीजिए। नेक्स्ट दोस्तों नाइन नंबर, नाइन का ए नंबर, कृषि जलवायु प्रदेशों के आधार कौन कौन से हैं, उन प्रदेशों की कृषि विकास की केंद्रीय नीतियों की व्याख्या कीजिए। नाइन का बी, भारत में योजना की इकाई के रूप में जनपद और जनपद के गुणों और अवगुणों का सुधारण व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट दोस्तों टेन नंबर, टेन का ए नंबर, ईस्वी 2000 से किए गए राज्य पुनर्गठन के आधारों की न्याय संगति सिद्ध कीजिए और उसके परिणामों को उदाहरण देकर समझाइए। नेक्स्ट दोस्तों, बिहार के समग्र आर्थिक विकास हेतु ग्रामीण आर्थिक संरचना में सुधार लाने हेतु उपाय बताइए। नेक्स्ट इलेवन नंबर, बिहार में आबादी के बहिर्गम बहिर्गमन और निम्न स्तरीय नगरीकरण के कारणों की उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट दोस्तों ट्वेल्व नंबर, वो ये है कि बिहार के बाढ़ प्रभावित और सूखा प्रभावित क्षेत्रों की समस्याओं को काबू में रखने के लिए प्रतिरोधात्मक और निदानात्मक उपायों का उल्लेख कीजिए। तो इस तरह दोस्तों हमने सेक्शन वन और सेक्शन टू के सारे क्वेश्चन को बारह क्वेश्चन को देखा। बारह क्वेश्चन बहुत सारे सब सब क्वेश्चन भी हैं कि एक क्वेश्चन में तो एक क्वेश्चन में दो दो खंड है। दोस्तों अब मैं बता रहा हूँ कि इसमें कितने क्वेश्चन रिपीटेड हैं, जो क्वेश्चन रिपीटेड आए हुए हैं। तो दोस्तों फर्स्ट नंबर क्वेश्चन रिपीटेड ही कर सकते हैं क्योंकि हर बार स्थलाकृति से क्वेश्चन आते ही आते हैं। जैसे प्रीवियस ईयर में देखेंगे हम तो नदी द्वारा बनाई गई अप्रदानात्मक और निषेधात्मक स्थलाकृति, उसके बाद पवन द्वारा बनाई गई स्थलाकृति, सब क्वेश्चन रिपीटेड हो चुके हैं। तो इस बार थोड़ा नया भू आकृति काष्ठ स्थलाकृति से क्वेश्चन पूछा गया। इसका दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है उष्णकटिबंधीय और समशीतोष्ण चक्रवात के बारे में। इसके बाद लवणता सभी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आ चुके हैं। ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। मूंग चट्टानों, कोरल रीफ और उसके ब्लीचिंग के कारण भी रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। बायोम, बायोम से दोस्तों लगभग क्वेश्चन आते ही आते हैं। पिछली बार दोस्तों प्रीवियस ईयर में मानसूनी बायोम पर फोकस किया था, बट इस बार समशीतोष्ण घास के मैदान पर फोकस किया हुआ है। इसके बाद दोस्तों ये क्वेश्चन देखिए हम लोग मात्रात्मक क्रांति। दोस्तों ठाउट से लगभग हर साल क्वेश्चन बीपीएससी पूछता है। जैसे कि तीन चार ठाउट से जिससे हमेशा क्वेश्चन आना ही आना है, जैसे कि द्वैतवाद हो गया, मात्रात्मक क्रांति, संभववाद, निश्चयवाद और नवनिश्चयवाद, इससे क्वेश्चन आना ही आना है। तो इनको अपने अच्छे से तैयार कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय स्थानांतरण के वर्तमान परिबलों का योग्य उदाहरण देकर विश्लेषण करें। दोस्तों ये लगभग माना जाए तो करंट से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन है, लेकिन कुछ इसके थ्योरी भी, थ्योरी पार्ट भी कुछ है Geography में, दोनों को मिला जुला कर लिखना है इसमें। इसके बाद ये जो क्वेश्चन है तीसरी दुनिया के नगरीकरण से जुड़ी समस्याओं का सुधारण विश्लेषण, ये जनरलाइज क्वेश्चन है और वर्तमान संदर्भ में इसको लेकर हमें सॉल्व करना है। इसके अलावा दोस्तों ये सिक्स नंबर क्वेश्चन, सीमा, सीमांत सीमा और बफर क्षेत्र के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय विवादों के स्वरूप की चर्चा कीजिए। दोस्तों इसमें कुछ नियम है, सीमा और सीमांत के पहले सीमा क्या होता है, सीमांत क्या होता है वो बता देंगे। और सीमाओं के वर्गीकरण में कुछ नियम है, जैसे कि जैविक नियम, औपनिवेशिक सिद्धांत, समझौता सिद्धांत, इन सब का व्याख्या करते हुए इसको वर्तमान के संदर्भ से लेकर सॉल्व करेंगे। फिर नेक्स्ट दोस्तों आर्थिक विकास के वैश्विक सूचकांकों की व्याख्या कीजिए और विकास के वैश्विक प्रारूपों का विश्लेषण। दोस्तों ये जनरलाइज क्वेश्चन है, ठीक है। आर्थिक विकास के सूचकांक, मात्रात्मक सूचकांक, गुणात्मक सूचकांक। मात्रात्मक सूचकांक में प्रति व्यक्ति आय, उपभोग की क्षमता और गुणात्मक में शिक्षा, स्वास्थ्य इत्यादि को लेते हुए वर्तमान कंटेक्स्ट में खास करके बिहार के संदर्भ में इसको सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन दोस्तों पहले भी आ चुका है, भारत के भूवैज्ञानिक इतिहास का युग तंत्र और संबंधित भूस्वरूप। इसके बाद दोस्तों ये क्वेश्चन देखा जाए तो जनरलाइज क्वेश्चन है, भारत का अंतर्राज्यीय और सीमा पार के स्थानांतरण से जुड़ी समस्याओं पर चर्चा कीजिए और उस समस्याओं से उबरने के नीति और उपाय सुझाइए। मीन्स एक राज्य से दूसरे राज्य में जो माइग्रेशन हो रहा है और हमारे देश से दूसरे देश में जो माइग्रेशन हो रहा है, दोनों को लेते हुए समझाना है इसमें। जनरलाइज क्वेश्चन है। कृषि की आवश्यकताओं और ग्रामीण अधिवासियों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हाल में किए गए जल संसाधनों के संरक्षण के उपाय कौन है? दोस्तों ये भी एवरग्रीन क्वेश्चन है, हर साल क्वेश्चन लगभग एग्रीकल्चर से आता ही आता है, खास करके इसको बिहार के संदर्भ में लेना। जो बिहार सरकार जो कृषि रोड मैप टू और थ्री चलाई है उसका पॉइंट को इसमें जरूर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों बाजार नगर, बाजार नगरों की भूमिका की चर्चा है। दोस्तों ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। इसके अलावा कृषि जलवायु प्रदेशों का आधार, ये भी क्वेश्चन पहले आ चुका है। और इसमें आपके विस्की के कृषि प्रदेश का चर्चा करेंगे। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट जो है भारत में योजना की इकाई के रूप में जनपद। दोस्तों जो केंद्र स्तर पर, राज्य स्तर पर और जिला स्तर पर और पंचायत स्तर पर जो योजना का जो प्लानिंग होता है उसके संदर्भ में जनपद की भूमिका के बारे में पूछा है। तो इसको दोनों लिखेंगे, पॉजिटिव पॉइंट भी लिखेंगे, नेगेटिव पॉइंट भी लिखेंगे, दोनों लिख के इसको सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये क्वेश्चन मान के चलिए कि करंट से जुड़ा हुआ है कि 2000 से लेकर अब तक जो राज्य के जो निर्माण हुए हैं पुनर्गठन का, उसका आधार क्या क्या रहा है और कितना वो सफल हुआ है। तो दोनों बताएंगे, गुण और दोष दोनों बताएंगे। जैसे कि 2000 में तीन राज्य बने थे, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ और झारखंड। तो उत्तराखंड छत्तीसगढ़ काफ़ी अच्छा काम किया, पर झारखंड अभी भी बहुत से पैमाने पर पीछे रहा है। फिर तेलंगाना भी हाल ही में अलग हुआ है। तो इन सब के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट दोनों को लिखते हुए इसको सॉल्व करेंगे।
इसके बाद बिहार के समग्र आर्थिक विकास हेतु ग्रामीण आर्थिक संरचना में सुधार लाने के उपाय बताइए। ये भी दोस्तों जनरलाइज क्वेश्चन है, जो भी सरकार की योजनाएं हैं खासकर बिहार सरकार की, सबको यहाँ पर व्याख्या करेंगे, कुछ अपने भी उपाय बताएंगे इसमें। नेक्स्ट दोस्तों, बिहार में आबादी के बहिर्गमन बहिर्गमन और निम्न स्तरीय नगरीकरण के कारणों का उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। इसमें हम बताएं कि बिहार में आखिर लोग दूसरे जगह जाते क्यों हैं, क्या कारण है माइग्रेशन का, शिक्षा, स्वास्थ्य, सारे पॉइंट्स, सारे एस्पेक्ट्स को लेते हुए कुछ उपाय बताएंगे जिससे कि इसका सोल्यूशन हो सके। और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों बारह नंबर, ये एवरग्रीन क्वेश्चन ये भी है, क्योंकि बिहार में लगभग हर साल दो तीन साल में बाढ़ और सूखा आते ही रहता है, तो क्वेश्चन इसे बनना लाजमी था। बिहार के बाढ़ प्रभावित और सूखा प्रभावित क्षेत्रों की समस्याओं को काबू में रखने के लिए प्रतिरोधात्मक और निषेधात्मक उपायों का उल्लेख कीजिए। हम बताएंगे क्या क्या उपाय किए जाने चाहिए। इस सब के अलावा सरकार क्या उपाय कर रही है, जैसे कि कृषि रोड मैप का तो संदर्भ लेंगे, इसके अलावा बहुत से परियोजनाएं चलाई जा रही है। इन सब के अलावा नदी जोड़ने के भी हाल ही में कई संदर्भ आए हैं। तो इन सब चीज़ों को लेकर हमें हमेशा सॉल्व करेंगे और कुछ अपना नवाचारी उपाय बताएंगे। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने सारे क्वेश्चन को देखा और लगभग उसका एनालिसिस भी किया कि क्वेश्चन किस तरह के आए हुए हैं। आई होप आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही, धन्यवाद।